भाई आज है deadline day for Frenkie de Jong's transfer. नहीं नहीं, ये यूरोपियन ट्रांसफर विंडो की बात नहीं कर रहा मैं। भाई संडे लीग के कर्ता धर्ता अचिंत जौहरी ने ये आज से दस दिन पहले ऐलान किया था कि दस दिन के अंदर frenkie de Jong की डील का here we go आ जाएगा। अब देखो, कल रात की अगर कहानी की बात करूं तो है तो कुछ निराली, क्योंकि हम सबको पता है कि यूनाइटेड और बार्सिलोना के बीच में बातचीत चल रही थी। एक नया ऑफर भी गया है बार्सिलोना के लिए और वो ऑफर लगभग वर्बली तरीके से एग्री कर लिया गया है। अब पेपर वर्क करना बाकी है और frenkie de Jong के एजेंट्स और frenkie de Jong से बात करनी बाकी है। लेकिन सवाल मेरा ये है कि frenkie de Jong के बाद कौन, frenkie de Jong के बाद हम किसको लेकर आएंगे या फिर frenkie de Jong के <laughs> बाद हमें किसको लेके आना चाहिए। तो इसका जवाब निकलता है आपके एनालिटिक्स से। इसका जवाब निकलता है कि आप प्लेयर को जिसको टारगेट कर रहे हो उसको कैसे मॉनिटर कर रहे हो। और अगर आप अपने आप में एक स्काउट बनना चाहते हो, अगर आप अपने आप में एक एनालिटिक्स से रिलेटेड you know आदमी बनना चाहते हो जो कि टैक्टिकल साइड गेम की देखे और एनालिसिस कर पाए, तो भाई आपके लिए Mad About Sport ने एक Workshop ऑर्गेनाइज करवाई है, तो आप उसको ज्वाइन करिए। आप इस गेम की टैक्टिकल साइड के बारे में जानिए, एनालिटिकल साइड के बारे में जानिए। और इसकी बेस्ट पार्ट पता है क्या है कि यहाँ पर प्रोफेशनल्स आपकर आपको इस Workshop में सिखाएंगे। इसमें आपको प्रायर एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है and it is it is really really helpful अगर आप वाकई में अपना करियर आगे परस्यू करना चाहते हैं इसी फील्ड में। तो भाई मैं तो रहूंगा वहां पे दोनों दिन और मोस्ट प्रोबेबली हम चार लपाटे भी रहेंगे उस Workshop में। तो भाई आप भी आइए, जुड़िए हमारे साथ, रजिस्टर करिए, लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में। देरी किस बात की है। जैसा कि मैं बोल रहा था, Manchester United और बार्सिलोना के बीच में पर्सनल टर्म्स एग्री कर लिए गए हैं, ऐसा खबर आई है। जेरार्ड रोमेरो कह रहे हैं कि भाई जो ऑफर गया है अभी वो बिल्कुल जो बार्सिलोना की डिमांड थी उसको मैच कर रहा है और अब बार्सिलोना सीरियस है इस पर आगे बढ़ने के लिए। Frenkie de Jong most probably will be sold by और बिफोर थर्टीएथ जून, क्योंकि वो थर्टीएथ जून जो है वो डेडलाइन है उनका, जो भी सैलरी कैप वगैरह मेंटेन करने की डेडलाइन थी उसके लिए। उसके अलावा भाई उन्होंने ये भी कहा है कि अभी तक जो कल फैब्रिजियो रोमानो की रिपोर्ट आई है कि यूनाइटेड ने अपना इंप्रूव्ड ऑफर भेजा है, जो उनका पहला ऑफर था वो रिजेक्ट कर दिया गया था, उस पर बातचीत भी नहीं की गई थी, डायरेक्ट रिफ्यूजल था। उसके बाद जो अब ऑफर गया है उस पर कंसिडरेशन चल रहा है, लेकिन जो प्लेयर है उसके कैंप में और जो एजेंट है उसके कैंप में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। अब देखो, जब बार्सिलोना ने frenkie de Jong को साइन किया था ना, तो उसके कॉन्ट्रैक्ट में एक क्लॉज था कि उसका इस साल के बाद सैलरी जो है वो अपग्रेड होगा और उसके एजेंट को बोनस फी भी मिलेगी। अब खबर जो कल you know Gerard Romero और फैब्रिजियो रोमानो ने दी उसमें ये था कि अगर frenkie de Jong रुकते हैं तो उनको सबसे पहली चीज जो करनी पड़ेगी वो करना पड़ेगा सैलरी कट लेना पड़ेगा, वेज कट लेना पड़ेगा।
Frenkie de Jong इतना पब्लिकली आकर बोल चुके हैं कि Barcelona is my dream club, Barcelona is the club of my life और ये और वो, तो वेज कट लेने में तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन बात यहाँ आती है कि एजेंट, एजेंट कितना ज्यादा चाहता है बार्सिलोना में रुकने के लिए, जब बार्सिलोना जैसा क्लब frenkie de Jong को बेचने के लिए इतना ज्यादा तैयार है। क्योंकि देखो यार, यहाँ पे बार्सिलोना की गलती नहीं है कि अगर वो frenkie de Jong को बेच रहे हैं, उनकी मजबूरी है बेसिकली। और कभी-कभी सरकमस्टेंसेस ऐसे बन जाते हैं जब आप ना चाहते हुए भी ऐसे डिसीजंस लेते हो जो आपको दुख दें। और ये एक ऐसा ही डिसीजन होगा जहां पूरे बार्सिलोना के फैन बेस को दुख होगा कि भाई उनका चहेता प्लेयर, आई थिंक, अ, मेसी के बाद सबसे ज्यादा चाहने, चाहा जाने वाला प्लेयर अभी करंट बार्सिलोना स्क्वाड में it is Frenkie de Jong. तो ऑब्वियस सी बात है वो जाएगा तो बार्सिलोना का फैन बेस गुस्सा होगा, ये होगा वो होगा। बट इस पॉइंट ऑफ टाइम पे यूनाइटेड लिटरली पुश कर रही है खुद को, क्योंकि देखो हम सबको पता है कि कल जो न्यूज़ निकल कर आई थी Ronaldo to chelsea वाली, उसने हाथ पैर तो सकपका दिए होंगे, हाथ पैर ठंडे भी कर दिए होंगे यूनाइटेड बोर्ड के। और इसीलिए ये जो रिपोर्ट कल you know Fabrizio Romano ने रात में ब्रेक की कि United are not looking to sell Cristiano Ronaldo, they are, they won't be selling Cristiano Ronaldo. Jorge Mendes is looking for options in the market for Ronaldo जो top tier European football offer करे। ऑब्वियस सी बात है, Ronaldo is 37, is not getting any younger, वो अपना करियर हाई पे खत्म करना चाहता है। यूनाइटेड इस सीजन चैंपियंस लीग नहीं खेल रही है, which is a big big let down. और obviously it will be a big big let down, क्योंकि ronaldo की तो कोई गलती नहीं है, डेहिया की तो कोई गलती नहीं है, तो ये दो प्लेयर्स क्यों सफर करें। अब डेहिया तो नहीं छोड़ के जा रहा है, ronaldo इसलिए छोड़ के जा सकता है क्योंकि उसको चैंपियंस लीग खेलनी है एंड खेलनी भी चाहिए भाई, वो डिजर्व करता है। तो यहाँ पर अब सिचुएशन ऐसी है कि Ronaldo likes Erik ten Hag, ऐसा बोला गया है जो कल फैब्रिजियो रोमानो की ट्वीट आई थी, और उन्होंने अपनी यूट्यूब वीडियो में भी बोला, <laughs> बोला था कि बिहाइंड द सीन्स Ronaldo हो सकता है क्लब से बात कर रहा हो अगर यूनाइटेड अपना जो मार्केट में स्टैंड है वो इंप्रूव नहीं करती, अगर वो प्लेयर्स को साइन नहीं करते हैं। क्योंकि देखो यार, कितना भी क्लब से प्यार हो कुछ भी हो, लेकिन अपना पर्सनल जो करियर है वो तो वो खराब नहीं करना चाहेगा ना। अगर यूनाइटेड लास्ट सीजन की हॉरिफिक परफॉर्मेंसेस के बाद भी इस साल इंप्रूव नहीं करना चाहती और नए मैनेजर को बैक नहीं करना चाहती, तो बेसिकली उस ट्वीट में और या फिर उस यूट्यूब वीडियो में यही बोला गया है कि Ronaldo loves United and Ronaldo really likes Erik ten Hag and he wants to work with Erik ten Hag, but it's the ambition of the club that is putting up a hindrance, you know, in this whole scenario. और मेरे हिसाब से इसमें कोई गल-, गलत बात नहीं है, but Ronaldo moving within the league, I think that is next to impossible. I don't think it will happen. He might move to Bayern Munich.
Munich, he might move to Sporting Lisbon, he might move to some other club, but I don't think Ronaldo to Chelsea will happen. But Frenkie de Jong की ये डील जो कल न्यूज ब्रेक होने के बाद ही ronaldo की, जो अब एकदम से तेजी पकड़ रही है, इसमें कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली हाथ ronaldo की इस न्यूज का है, क्योंकि एक प्रेशर सा बिल्डअप हो रहा है, ठीक है ना, एक प्रेशर बिल्डअप हो रहा है यूनाइटेड के ऊपर कि आप लास्ट सीजन जिस प्लेयर को लेकर आए, जिस प्लेयर ने आपको दो तीन स्टेटमेंट में ये बोल भी दिया कि the club, you know, we need to do better, we need players who can take responsibility, we need players who can, you know, live up to the expectations. अब बोर्ड जब उस, उस एक्सपेक्टेशंस को लिव अप नहीं कर रहा है तो फिर कैसे काम चलेगा, तो वो प्लेयर क्यों रुकेगा। तो frenkie de Jong की डील तो I think within the next couple of days आपको हियर वी गो सुनने को मिल जाएगा। आई वोंट बी शॉक्ड अगर आपको रात तक ही हियर वी गो सुनने को मिल जाए। और भाई संडे लीग पंडित्स का जो चैनल है वो फट पड़ेगा, मैं सही बता रहा हूँ, बिकॉज अचिंत ने ये चीज भाई दस दिन पहले बोल दी थी कि frenkie de Jong to United हो जाएगा हियर वी गो दस दिन के अंदर। तो देखते हैं, आई एम प्रेडिक्टिंग कि डेविड ऑनस्टीन पहले ये न्यूज ब्रेक करेंगे before anyone else in, in the top tier journalist, ठीक है ना। बाकी तो छोटे जर्नलिस्ट तो बेट के तरीके से ये न्यूज ब्रेक करते रहते हैं। कल भी उन्होंने क-, कर ही दिया था कि personal terms agreed, it's just a matter of hours, तो ऐसे करके न्यूज आएगी। लेकिन जब हमें पूरी डिटेल पता चल जाएगी कॉन्ट्रैक्ट की और क्या नेगोशिएशन प्राइस था, क्या सेटलिंग प्राइस था, वो सब पता चलेगा, तब होगी वो एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट। अब यहाँ पर एंटनी के केस में अगर बात करूं या लिसांड्रो मार्टिनेज के केस में अगर मैं बात करूं तो भाई एंटनी अगली साइनिंग हो सकती है Manchester United के लिए once they will be securing the services of Frenkie de Jong. इसके पीछे रीजन तो ये है कि उनको एक राइट विंगर चाहिए है और एरिक टेन हैग आयक्स से किसी एक प्लेयर को लाने के लिए, अगर आपको वो स्टेटमेंट याद हो, अगर आपको वो स्टेटमेंट याद हो जब उन्होंने बोला था कि Ajax won't be able to replace Antony अगर कोई क्लब आता है तो, because Antony is that of a good player. और यहाँ पर एरिक टेन हैग ने वो इंडिकेशन पहले ही दी थी आयक्स छोड़ते टाइम कि I will be taking, I might be taking Antony with me, तो इसीलिए उन्होंने ऑलरेडी आयक्स ने अपना बैकअप तैयार करके रख लिया, उनके पास है ऑलरेडी, तो अब उसको वो डेवलप करेंगे। अब यहाँ पर Antony to United is not what you know, uh, the club is been put into, it's what the manager wants, ठीक है ना। अब यहाँ पर ये फैन बेस का प्रेशर नहीं है, यहाँ ये मैनेजर का प्रेशर है कि frenkie de Jong और एंटनी दो प्रायोरिटी साइनिंग है जो कि एरिक टेन हैग डिमांड कर रहे हैं। लिसांड्रो मार्टिनेज इज समवन जो कि आएगा तो he will massively upgrade our defence because he is a very versatile player, he is a very, uh, मतलब क्या कह सकते, क्रिएटिव प्लेयर एज वेल अगर मैं बैकलाइन की बात करूं तो।
ठीक है ना। अब आर्सेनल के रूमर ज्यादा स्ट्रांग है देन यूनाइटेड, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि यूनाइटेड एक ही विंडो में लिसांड्रो और, अ, एंटनी को ला सकती है, क्योंकि बहुत बड़ा टास्क होगा दो प्लेयर, क्योंकि लिसांड्रो मार्टिनेज की भी जो मार्केट वैल्यू है 60 मिलियन रखी है और एंटनी की सत्तर पैंसठ मिलियन रखी है। तो आप सोचो कि 80 मिलियन का फ्रेंकी, 65 का आपका एंटनी और उसके बाद 60 का आपका लिसांड्रो मार्टिनेज, तो यहाँ तो आपके 200 मिलियन पार हो गए। उसके बाद कहाँ से आएगा पैसा? ग्लेजर्स तो डिविडेंड निकाल रहे हैं, ग्लेजर्स तो पैसा इंजेक्ट करेंगे नहीं, तो बाकी एरियाज कैसे इंप्रूव होंगे? अगर मैं रूबन नेवेस की बात करूं तो उसके लिए भी 70 मिलियन 65 मिलियन मांग रही है वुल्स, तो वो डील भी आसान नहीं होगी। अब यहाँ पर सीडीएम पोजीशन पे कौन आएगा भाई, ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि कमारा आपने जाने दिया, शुआमेनी के लिए आप जा सकते नहीं थे क्योंकि आपके पास चैंपियंस लीग नहीं थी, मतलब जा सकते थे लेकिन आपको कुछ हाथ नहीं लगता। बाकी कम आप अगर मैं हैदराबाद की बात करूं तो उस पर कोई लेटेस्ट अपडेट नहीं है। डेक्लन राइस की अगर मैं बात करूं तो डेक्लन राइस आपका 80 मिलियन से नीचे आएगा नहीं। Kalvin Phillips already City join कर चुके हैं, तो कैल्विन फिलिप्स आए नहीं यूनाइटेड में, उन्होंने आपको रिजेक्ट कर दिया। तो बेसिकली हर वो प्लेयर जो कि एक रियलिटी बन सकता था, या तो वो एज अ फ्री एजेंट कहीं और चला गया या फिर वो हमें रिजेक्ट करके किसी दूसरे क्लब चला गया because of the lack of European football. और ये यूरोपियन फुटबॉल हमारे गले में मछली के कांटे की तरह फंसा हुआ है, क्योंकि Ronaldo की जो सिचुएशन है वो भी इस लैक ऑफ यूरोपियन फुटबॉल की वजह से है। अगर frenkie de Jong के मन में शंका है तो वो भी इस लैक ऑफ यूरोपियन फुटबॉल के you know वजह से है। हाँ, एंटनी वगैरह की डील जो है वो इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है in terms of personal terms. क्यों? क्योंकि आपको पता है कि Antony would love to join a Premier League club and if United is going with an opportunity he would take that. एक साल चैंपियंस लीग के बिना खेलना is not a big deal for Antony, but for Frenkie de Jong it might be and for Ronaldo it, it will always be. तो ये एक मेजर फैक्टर अदा कर रहा है हमारे एक हैम्पर्ड you know सीजन के अंदर, जहां हमें अपग्रेड पे अपग्रेड चाहिए हैं, लेकिन हम अभी तक हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं। बट वही बात है, अब एक ये डील अगर सिक्योर होगी ना frenkie de Jong की, तो सारी चीजें और सारे रास्ते खुल जाएंगे भाई। तो ये बहुत क्रूशियल पार्ट है हमारी विंडो का। ये 4 दिन जो अब बचे हुए हैं, ये 3 दिन जो बचे हैं, 4 दिन, उसमें हमें अच्छे से पुश करना है बार्सिलोना को और ये डील जल्द से जल्द एग्री करानी है। तो आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपका क्या ख्याल है कि frenkie de Jong to United कब तक होगा हियर वी गो? क्या वो आज हो जाएगा या फिर वो अगले 3 दिनों में होगा? और क्या Ronaldo वाकई में आपको लगता है कि चेल्सी चला जाएगा? देखो पर्सनली आई डोंट थिंक ये होगा। एंटनी की डील, frenkie de Jong की डील साइन होने के बाद कब तक you know final हो जाएगी ये भी बताइएगा। और ज्यादा से ज्यादा लोग यार वीडियोस में कमेंट क्या करो, क्योंकि वो एल्गोरिदम में बहुत हेल्प करता है। जितना ज्यादा आप कमेंट करोगे, जितना ज्यादा आप वीडियो को लाइक करोगे, उतना ज्यादा वीडियो प्रमोट होगी यूट्यूब पे और चैनल आगे बढ़ेगा। We are very close to 25 के, हमें सिर्फ और सिर्फ साढ़े च-, यू नो, साढ़े तीन सौ सब्सक्राइबर्स चाहिए, ऐ-, ऐसे ही कुछ रेशियो है। तो आप जाओ यार सब्सक्राइब करो चैनल को और जल्द से जल्द 25 के कराओ यार इस महीने के एंड तक। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye, take care.